साकते दोस्तों आपका मेडिकल गुरूची के एक फ्रेश वीडियो में मेरा नाम है नीरव और ये वीडियो में हम बात करने वाले है Home Use VP Instrument के बारे में तो अगर आप वीपी वीडियो खरीदना चाते हो तो ये वीडियो अंतक्स जरूर देखे तो आसा रखता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आए लड़ प्रेसर एक कॉमन डीजीज है आपको हर घर में बीपी इंस्ट्रुमेंट देखने को मिलेगा लेकिन लोगों गन्फ्यूजन होता है कि कौन सा एक्विप्मेंट खरीद है डीजीचल या मैनुवल तो ही टॉपिक पर यह वीडियो में हम बात करने वाल है दोस्तों लोग आटोमेटिक मशिन खरीद लेता है क्योंकि उसमें जो रेडिंग प्रोसेस होती है वो इजी होती है अप कफ लगाए ड़ण दबाई आपको रेडिंग मिल जाएगा लेकिन वहाँ पर दोस्तों आपको अक्विडियुरसी नहीं मिलेगी शर्ज सुना दोस्तों आपने वहाँ पर आपको अक्विरेसी नहीं मिलेगी तो मेरे हिसाब से आपको manual machine ही purchase करना चाहिए यहाँ भी दोस्तों मैं फिर से कह रहा हूँ मैं what use करहा हूँ accuracy वो गलत reading नहीं देता है वो accurate नहीं होता है तो दोस्तों जब बात आती है manual machine पे तो लोगों कोई confusion होता है कि manual machine से blood pressure कैसे measure करें दोस्तों अगर आपको वो नहीं पता है तो उसके बारे में एक dedicated video publish किया हुआ है अगर आपको वीडियो देखोगे तो उसके बाद easily आप manual machine से blood pressure measure कर पाओगी वो वीडियो का link आपको description box में मिलेगा तो दोस्तों अब जब आप decide करते हो कि नहीं मुझे manual machine खरीदना है disadvantage भी है सबसे पहला disadvantage यह है कि वो थोड़ा costly है उसके बाद उसका maintenance आज ज्यादा है अगर mercury बहार निकल गया तो refilling की cost होती हो almost नए equipment के बराबर होती है तीसरा disadvantage यह है कि mercury एक dangerous fluid है तो आज mostly multi-specialty hospital में भी mercury वीप instrument use नहीं होते है क्योंकि उसके लिए बहुत सारी policies बनानी पड़ती है मैं भी बड़ी hospital में काम कर रहा हूं वहां पर भी हम mercury वीप instrument use नहीं करते है तो अब question यह आता है तो कौन सा वीप instrument गर के लिए खरीदना चाहिए दोस्तों जैसे कि आप screen पे देख सकते हो यह एक diamond company का manual भीप instrument है जो बहुत ही अच्छा है यहाँ पर दोस्तों मैं कहना जाता हूं कि मैं कोई भी paid promotion नहीं कर रहा हूं लेकिन यह जो machine है वो बहुत ही accurate है और बहुत ही stable machine है मेरी hospital में सारे doctors यही machine यूज करते है और उनकी कोई भी complaint नहीं है तो आपको reading accurate मिलेगा mercury free है तो यह एक बहुत ही अच्छी choice है और सबसे best advantage का यह है कि उसकी जो price है वो mercury equipment से भी बहुत ही कम है उसके अलावा उसके दो advantages है सबसे पहला यह है कि वह बहुत ही lightweight machine है और दूसरा advantage यह है कि यह जो है वो एक clock type instrument है तो आपको जो digits है वो बहुत ही अच्छे से दिखेगी तो reading के लिए आपको मतलब इतना गूर के नहीं देखना पड़ेगा तो आप mercury instrument में ज्यादा पैसे डाल रहे हो और disadvantages बहुत ज्यादा है लेकिन यह machine उससे सस्ता भी है और advantages भी बहुत ही ज्यादा है और इसकी accuracy इतनी खराब नहीं है आपको बहुत ही अच्छे result मिलेगे अगर आपको नहीं पता यह machine को कैसे यूज करना है तो यह video मैंने आपक measure measure कर पाओगे जैसे कि मैंने पहले ही बताया आपको घूर के देखना नहीं पड़ेगा यह clock type भी इस्ट्रूमेंट है और यूज करने के बाद उसके पीछे जो space है वहाँ पे आप cup and pulse है वह रख सकते हो बहुत ही कम space लेगा बहुत ही accurate machine है low price है तो यह machine अगर आप घर में लेते हो तो आपको बहुत ही अच्छा result मिलेगा यहाँ पी दोस्तों मैं फिर से कहना जाता हूँ यह कोई भी paid promotion नहीं है मेरी ऑस्पिरल नभी सारे doctors यहीं instrument यूज करते है इसके accuracy ब से आप यह bp instrument purchase कर सको क्योंकि मुझे कोई भी पैसे affiliate marketing से नहीं कमाने है आप simply amazon.com पर जा सकते हो और महाँ पर सर्च कीजिए diamond clock type bp instrument आपको यह जो instrument हो मिल जाएगा तकरीबर फंदरा सो रुपे के आसपास तो दोस्तों बास यह वीडियो में इतना ही आसा रखता हूँ अपने friends के साथ यह वीडियो को आप डाउनलोड भी कर सकते हो और फिर share किजिए पने friends के साथ अगर ऐसे वीडियो देखना चाहते हो तो दोस्तों subscribe किजिए मेरी चैनल को और साथी दबाए बैल आइकन को ताकि आप कोई भी update miss ना करो तो ऐसे फ्रेश कंटेंड के साथ जल झाल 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 झाल